हेलो दोस्तों तो आज हमारे साथ है मारुति सुजुकी की बेस्ट सेलिंग और बेस्ट लुक वाली कार, यानी मारुति सुजुकी अर्टिगा, जो कि tour M V X I C N G variant है, जो कि अब आप फ़र्स्ट टाइम आपको इसके अंदर BLACK COLOUR में ही मिल जाएगी, जो कि ये COMMERCIAL PURPOSE के लिए यूज़ आएगी। जो हमारी आज वीडियो है इसी के ऊपर डिटेल रिव्यू होगा, तो वीडियो को बिना स्किप करे वीडियो के आखिर तक बने रहना और साथ ही साथ जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी चैनल सब्सक्राइब कर लेना। चलो तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट अगर हम इसके एक्स शोरूम की बात करें तो एक्स शोरूम इसका आपको दस लाख इकतालीस हज़ार का आपको एक्स शोरूम मिल जाएगा, वो भी दिल्ली में। और इसके अंदर आपको 1.5 लीटर फोर सिलेंडर इंजन मिलेगा जो कि 1500 सीसी के साथ है। सेकंड अब हम इसके फ्रंट लुक के बारे में बात करें तो इसके अंदर भी आपको काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि जो हेडलाइट्स हैं इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको फर्स्ट इसके अंदर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेगा और इसी के साथ में आपको हेलोजन बल्ब मिलेगा और यहाँ इसके टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे। जो लो बीम है वो इसके अंदर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प में मिलेगी और जो हाई बीम है हेलोजन बल्ब के अंदर मिल जाएगी। बम्पर्स आपको इसके कार कलर्ड ही मिलेंगे, इनके अंदर आपको फोग लैम्प की हाउसिंग भी मिल जाएगी। अगर आपको फोग लैम्प चाहिए तो वो एसेसरीज़ के अंदर ऐड करा के ले सकते हैं। ऐसी कुछ आपको इसकी ग्रिल मिल जाएगी जो कि क्रोम फ्रंट ग्रिल है और इसके लोअर में भी आपको क्रोम की फिनिशिंग मिल जाएगी। यहाँ सुजुकी की बैजिंग मिल जाएगी। अगर मैं आपको इसका पूरा फ्रंट लुक दिखाऊं तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट लुक दिख जाएगा। नीचे आपको रेडिएटर के सामने भी इसके ग्रिल दिख जाएगी जो कि BLACK कलर्ड ही है। ये तो कुछ इसका फ्रंट लुक था। अब इसके साइड लुक देख लेते हैं हम। ऐसा कुछ आपको पूरी साइड लुक दिख जाएगी। जो ओ आर वी एन है ये आपको कार कलर्ड ही मिलेंगे, इनके अंदर भी टर्न इंडिकेटर के फ्लैशर्स मिल जाएंगे। वही अगर हम इसके टायर्स देखें तो टायर्स के अंदर आपको ब्लैक स्टील रिम मिलेगा। जब आप कार की डिलीवरी लेंगे तो इसके अंदर व्हील कैप्स भी मिल जाएंगे, उसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा पे नहीं करना होता। जो अगर हम इसका टायर साइज़ देखें तो इसके अंदर आपको एक सौ पिचासी पैंसठ आर पंद्रह का आपको टायर साइज़ मिलेगा, मतलब कि जो चारों टायर्स हैं वो आपको इसके अंदर पंद्रह इंचज़ के मिल जाएंगे। ये तो कुछ इसने आपने फ्रंट और साइड का लुक देख लिया। अब हम कार के रियर साइड चलते हैं और रियर साइड का लुक देखते हैं कि आपको क्या क्या चेंजेस आए हैं। थर्ड हम कार के बैक साइड आ जाते हैं तो बैक साइड में आप देख सकते हैं जो बैक टेल लाइट्स हैं, ऐसे कुछ आपको बैक टेल लाइट्स दिखने में लगेंगी। ये जो आपको जो स्ट्राइप दे दी गई है ये इसकी ये भी आपको कार कलर्ड ही मिलेगी और इसके नीचे आपको यहाँ इसके सुजुकी की बैजिंग मिल जाएगी। और ऊपर हम देखें तो हाई माउंट स्टॉप लैंप मिल जाता है और रियर वाइपर डीफॉगर आपको इसके अंदर नहीं मिलता है। या टूर एम की आपको बैजिंग मिल जाएगी। नीचे आपको इसके अंदर रिफ्लेक्टर्स मिल जाएंगे दो और ये इसके रियर पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे फोर, जो आपको रिवर्स करते समय कार के इस्तेमाल आते हैं। ERTIGA TOUR M में जो आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है वो आपको इसके 185 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगी।
अभी आपने कार का एक्सटीरियर देखा, अब हम कार के इंटीरियर के बारे में बात करेंगे। कार के अंदर एंटर होने से पहले हम इसका डोर हैंडल देखें तो इसके अंदर आपको कार कलर ही मिल जाएगा ये, और इसी के साथ में इसके अंदर आपको कोई भी कीलेस एंट्री नहीं मिलेगा और यहाँ इसका की सेट मिल जाएगा। अब हम डोर को ओपन कर लेते हैं। डोर ओपन होने के बाद कुछ ऐसा आपको इसका डोर मिल जाएगा जिसके अंदर कुछ ग्रे कलर की इसकी फिनिशिंग मिल जाएगी यहाँ, और इसके अंदर कोई भी आपको सॉफ्ट टच नहीं मिलेगा, वही आपको हार्ड प्लास्टिक टच मिलेगा। इसके अंदर आपको चारों पावर विंडो मिल जाएंगे, लॉक अनलॉक मिल जाएगा और O R V N electrically adjustment मिल जाएगा, जिससे आप कार के अंदर से ही इलेक्ट्रिकली अपने O R V N adjust कर सकते हैं। डोर के अंदर आपको नीचे यहाँ वन लीटर बॉटल कैपेसिटी मिल जाएगी और आपको यहाँ छोटा मोटा स्पेस मिल जाएगा।
सीट्स देखें तो इसके अंदर आपको बेज कलर के अंदर फैब्रिक सीट्स मिल जाती हैं और जो हाइट एडजस्टमेंट इसके अंदर ऑप्शन होता है वो आपको नहीं मिलता, सिर्फ आपको सीट फोल्ड का एडजस्टमेंट मिल जाता है। और यहाँ नीचे आपको इसके अंदर पेट्रोल टैंक ओपन करने का बटन मिल जाता है, जो कि इसके अंदर 45 लीटर का पेट्रोल टैंक कैपेसिटी है। यहाँ आपको इसके सीट एडजस्टमेंट मतलब आगे पीछे आप एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ आपको इसका पेट्रोल टू सीएनजी में कन्वर्ट करने के लिए कार का बटन मिल जाता है। और जो कार की की है, ऐसे कुछ आपको इसकी कार की की मिल जाएगी, जो कि लॉक अनलॉक की है। अगर मैं आपको इसका स्पीडोमीटर दिखाऊं तो ऑन होने के बाद स्पीडोमीटर कुछ ऐसा शो हो जाएगा, जिसमें यहाँ आपको इसके अंदर आरपीएम मिल जाएगा और यहाँ इसका स्पीड की किलोमीटर पर आवर की स्पीड दिख जाएगी। बीच में आपको इसके अंदर यहाँ डिस्प्ले मिल जाएगी ऐसे कुछ। और जो इसका स्टीयरिंग व्हील है वो आपको इसके अंदर फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको यहाँ इसके सिस्टम की ऑडियो कंट्रोलिंग मिल जाएगी। यहाँ से आप ऑडियो कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ नीचे इसके आपको ब्लूटूथ कॉलिंग की कंट्रोल्स मिल जाते हैं, जो कि सिस्टम कंट्रोलिंग में ही है। इसके अंदर आपको फ्रंट डुअल एयरबैग्स मिल जाते हैं। और जो सिस्टम है इसके अंदर ऐसा कुछ आपको सिस्टम मिल जाता है जो कि टच स्क्रीन नहीं है। इसके अंदर आपको यहाँ बटन दे दिए गए हैं, यहाँ से आप इनको प्रेस करके अपने एडजस्ट कर सकते हैं। जो पार्किंग लाइट का बटन है आपको यहाँ मिलेगा इसका, यहाँ से आप पार्किंग लाइट ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अंदर मैनुअल एसी आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं। या नीचे आपको इसके अंदर सिंगल चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है जो कि 12 वोल्ट का है। यहाँ आपको इसका ऑक्स और यूएसबी का सेटअप मिल जाएगा। जो इसका मैनुअल में गियर शिफ्टिंग है, ऐसा कुछ आपको इसका मैनुअल गियर शिफ्टिंग मिल जाएगी। और इसी के आगे आपको यहाँ दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं और इसके आगे कुछ आप स्मार्टफोन रखने का स्पेस मिल जाता है। जो हैंड ब्रेक है इसका कुछ ऐसा आपको दिख जाएगा। जो डैशबोर्ड है अभी इसको रिमूव कर रखा है क्योंकि ये टेस्ट ड्राइव का आ रहा है तो अभी इसके अंदर कुछ काम चल रहा था, इसलिए इसका डैशबोर्ड अभी रिमूव किया गया है। ये इसके कुछ एसी के मिल जाएंगे आपको यहाँ। लेफ़्ट वाला हम डोर देखें तो इसके अंदर भी आपको वही पावर विंडो यहाँ कुछ स्पेस आर्म रेस्ट के मिल जाएंगे। यहाँ आपको बॉटल कैपेसिटी और छोटा मोटा स्पेस मिल जाएगा। ये आपको चारों डोर्स के अंदर अवेलेबल हो जाता है।
जो इसका रियर व्यू मिरर है वो आपको इसका यहाँ मिल जाएगा, जो कि ये भी एडजस्टेबल आपको मिल जाता है यहाँ, जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ इसके आपको कैबिन लाइट मिल जाएगी, जो कि येलो बल्ब के साथ ही है। ये तो कुछ आपने इसका आगे का इंटीरियर देखा। अब हम कार के पीछे वाले सीट्स और इंटीरियर देखते हैं कि वहाँ आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। हम कार का डोर ओपन करते हैं पीछे वाला। ओपन होने के बाद आपको डोर्स के अंदर ऐसा कुछ दिख जाएगा, जिसके अंदर आपको यह पावर विंडो मिल जाएगी और जो डोर डोर लॉक अनलॉक का हैंडल है ये आपको क्रोम की फिनिशिंग में मिल जाएगा। ये आपको कुछ इसकी पीछे की सीट्स मिल जाएंगी जिनके अंदर फोल्डेबल एडजस्टमेंट्स मिल जाते हैं। इसके अंदर भी कोई आपको हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं है पीछे वाली सीट्स के अंदर भी। यहाँ से आप इसकी सीट्स ऊपर कर सकते हैं। और जो पीछे वाली सीट्स हैं इनके अंदर भी आपको दो हेडरेस्ट मिल जाते हैं। इतना कुछ आपको इसके अंदर स्पेस मिल जाता है यहाँ। यह आपको इसके अंदर रियर सीट्स के अंदर आपको आर्मरेस्ट अवेलेबल हो जाता है, जो कि अभी ओपन नहीं हो पा रहा है क्योंकि ये अभी जो है कि पॉलीथीन से कवरिंग हो रखी है, नहीं तो आप इसको ओपन करके कर सकते हैं यहाँ। अब हम कार के पीछे वाली सीट्स देखते हैं कि आपको पीछे कितना कुछ आपको स्पेस मिल जाता है। तो यहाँ से आप जो सीट्स हैं नीचे कर सकते हो और फिर आप पीछे यहाँ देख सकते हैं। यहाँ भी आपको पीछे दो हेडर्स दे दिए गए हैं और यहाँ इनके अंदर आपको यहाँ बोतल कैपेसिटी मिल जाती है, दोनों लेफ़्ट राइट दोनों साइड में आपको। यहाँ इसके अंदर आपको हाउसिंग भी मिल जाती है बारह वोल्ट के चार्जिंग पॉइंट की। ये इसके जो व्हील कवर्स हैं आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, जब आप कार की डिलीवरी लेंगे उस वक्त आपको कार के अंदर इंस्टॉल कर दिए जाएंगे। यह भी आपको इसके अंदर सेंटर के अंदर बारह वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट मिल जाएगा। अब हम कार का बूट स्पेस और सीएनजी सिलेंडर देखते हैं कि वहाँ आपको कितना कुछ इसके अंदर स्पेस मिल जाता है।
वही अगर हम इसका बूट ओपन करना चाहते हैं तो बूट ओपन करने के लिए यहाँ आपको इसके अंदर एक बटन मिल जाएगा, जिसको प्रेस करके आप इसका बूट ओपन कर सकते हैं। और जो इसके अंदर बूट स्पेस है, इसके अंदर आपको 209 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा और ये कुछ इसके इक्विपमेंट्स मिल जाते हैं। और इसको हम कारपेट को हटाएंगे तो यहाँ इसके अंदर आपको इसका सीएनजी सिलेंडर मिल जाएगा, जो कि 60 लीटर्स 12 केजी का सिलेंडर है। अगर आप गर्मियों के सीज़न के अंदर गैस फिल करा रहे हैं तो वही आपकी इसके अंदर सात से आठ के जी गैस आ जाएगी और वही विंटर सीज़न में करा रहे हैं तो दस से ग्यारह किलो गैस आ जाएगी। यहाँ आपको इसका जैक और टूल्स मिल जाएंगे, जो कि जब आप स्पेयर व्हील चेंज करेंगे तो जब आपके ये इस्तेमाल में आ जाते हैं। स्पेयर व्हील जो है इसका आपको कार के नीचे यहाँ दिख जाएगा, जिसका जो साइज़ है वो बिल्कुल सेम है, मतलब चौदह इंच का आपको साइज़ मिलेगा और ब्लैक स्टील रिम के अंदर आपको मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर और किसी कार के ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो बना दूंगा। Thank you.